Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में, cryptography in blockchain. तो आइए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आइए ये देख लेते हैं कि हम लोग इस वीडियो में क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। पहले हम लोग बात करने वाले हैं कि what is cryptography, cryptography है क्या, cryptography की इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे कि कितनी टाइप्स की cryptography होती है, तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सिमेट्रिक और एसिमेट्रिक cryptography की। फिर हम लोग बात करेंगे cryptography in blockchain and last में हम लोग फिर प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे कि किस तरह से cryptography एक्चुअली में वर्क करती है। तो आइए शुरू करते हैं। तो चलिए समझते हैं cryptography को with the help of an example. तो यहाँ पे हमारा एक सेंडर है और यहाँ पे हमारा एक रिसीवर है, ठीक है। मान लेते हैं हमारा सेंडर जो है ना वो इंडिया में रहता है और रिसीवर जो है हमारा वो यूएसए में रहता है। अब सेंडर को रिसीवर के साथ कुछ बातें करनी है ओवर द इंटरनेट. तो सेंडर ने क्या किया भाई, लेट से कोई मेल किया या फिर कुछ किया और उसको मैसेज भेजा रिसीवर को कि हाय फ्रेंड। तो ओवर द इंटरनेट क्या हुआ, सेंडर ने ईजिली कम्युनिकेट कर लिया हमारे रिसीवर से और इन दोनों के बीच में बातचीत शुरू हो गई। बट इस मोड ऑफ कम्युनिकेशन में एक प्रॉब्लम है। इस मोड ऑफ कम्युनिकेशन में ये प्रॉब्लम है कि कोई भी हैकर जो कि इन दोनों को मॉनिटर कर रहा है, इन दोनों के नेटवर्क को मॉनिटर कर रहा है, वो ईजिली इस हाई फ्रेंड वाले मैसेज को अपने पास ला सकता है। ला सकता है एज एन वो ईजिली इस हाई फ्रेंड वाले मैसेज को पढ़ सकता है, क्योंकि ओवर द इंटरनेट कोई डेडिकेटेड वायर तो होता नहीं है जिसमें कि नहीं सिग्नल जाएगा। ओवर द इंटरनेट हर चीज़ पैकेट्स के फॉर्म में ट्रेवल करती है। तो ये हैकर क्या कर सकता है, आपके मैसेजेस को ईजिली पढ़ सकता है। अब बहुत सारे लोग कहेंगे क्या फ़र्क पड़ता है, हाई फ्रेंड ही तो था, पढ़ लेने दो, मेरा क्या जाता है। बट ऐसा नहीं है। जब आप एक सेंडर हो तो सेंडर का मतलब ये भी हो सकता है कि आप एक बायर हो जो कि एक ई कॉमर्स वेबसाइट से कुछ खरीद रहे हो, जहां पे ई कॉमर्स वेबसाइट एक तरह से आपके लिए रिसीवर हो गया और आपको ई कॉमर्स वेबसाइट को लेट से कुछ क्रेडेंशियल्स भेजने हैं, जैसे for example credit card number. तो इस केस में क्या होगा, इस केस में हैकर आपके क्रेडिट कार्ड नंबर को भी ओवर द इंटरनेट ईजिली पढ़ सकता है और आपके अकाउंट को पूरी तरह से खाली कर सकता है। तो इससे एक चीज़ तो क्लियर होती है कि ओवर द इंटरनेट हम इस तरह से तो कम्युनिकेशन नहीं कर सकते जहाँ पे कोई भी हैकर आके हमारे मैसेजेस को रीड कर सके। तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम लोग cryptography का यूज़ कर सकते हैं। तो cryptography में क्या होगा, तो सेंडर मैसेज को डायरेक्टली भेजने की जगह, जो ये हाई फ्रेंड का मैसेज था डायरेक्टली रिसीवर को भेजने की जगह, वो पहले मैसेज को इंक्रिप्ट कर देगा। इंक्रिप्ट करने से क्या होगा, इंक्रिप्ट करने से ये जो डेटा था जो कि बहुत ही ईजिली कोई भी पढ़ सकता था, इसको एक ऐसे फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दिया जाएगा जो कि नॉन रीडेबल फॉर्मेट में होगा। तो लेट से अगर कोई हैकर आता है और इनके बीच के मतलब इस पाइपलाइन को देखता है और इस पैकेट को पढ़ता है, तो वो यहाँ पे जो पढ़ेगा वो होगा D R D F hash O P, जिसका इस हैकर को कोई भी सेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि भाई इसका क्या मतलब है, इसका कोई मतलब नहीं है। अब ये डेटा क्या होगा, अब ये डेटा ट्रांसफर किया जाएगा रिसीवर को। बट ये डेटा अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये रिसीवर भी नहीं समझ पाएगा, क्योंकि D R D F hash O P का आखिर में मतलब क्या है, कोई भी मतलब नहीं है।
तो इस डेटा को रिसीवर के एंड पे डिक्रिप्ट किया जाएगा और डिक्रिप्ट करने के बाद, मतलब कि ये जो सीक्रेट मैसेज था इसको वापस से इसी फॉर्मेट में कन्वर्ट किया जाएगा और फिर जाके रिसीवर इसमें डेटा को समझ पाएगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि cryptography का क्या यूज़ है। cryptography के थ्रू आप अपने डेटा को एक सीक्रेट फॉर्मेट में कन्वर्ट करते हो ताकि कॉन्फिडेंशियलिटी आपकी डेटा की बनी रहे, ताकि आपके डेटा को कोई भी रीड ना कर पाए। तो दो टाइप्स की cryptography होती है, पहला सिमेट्रिक और दूसरा एसिमेट्रिक। अभी सिमेट्रिक और एसिमेट्रिक क्या है, चलिए समझते हैं लाइन बाय लाइन। तो सिमेट्रिक की cryptography में क्या होता है? सिमेट्रिक की cryptography में सेंडर एक की को जनरेट करता है, जो कि आप देख सकते हैं सेंडर है हमारा, उसने एक की को जनरेट किया हुआ है। अब जब ये डेटा हाई देयर रिसीवर को भेजेगा तो इस डेटा को ये क्या करेगा, इंक्रिप्ट कर देगा इसी की से जिसको इसने जनरेट किया था, राइट। इस की को इसने जनरेट किया था और इसी की से इसने क्या किया, इस हाई फ्रेंड वाले डेटा को इंक्रिप्ट कर दिया। इसके बाद जब ये डेटा रिसीवर के पास पहुंचेगा तो रिसीवर इसी की के थ्रू जो कि सेंडर ने जनरेट किया है, ये ध्यान रखना यहाँ पे मैं जो बता रहा हूँ, ये जो की है ये सेंडर ने ही जनरेट की थी और इसी सेम की से ही इस डेटा को अब वापस से डिक्रिप्ट किया जा सकता है। तो क्या होगा, इसी की का यूज करके, इसी की का यूज करके रिसीवर इस डेटा को डिक्रिप्ट करेगा। अगर रिसीवर के पास ये वाली की नहीं है जो कि सेंडर ने जनरेट की थी, तो वो इस डेटा को कभी भी डिक्रिप्ट नहीं कर पाएगा। ये कुछ उसी तरह से है कि हर एक ताले की अपनी एक चाबी होती है, जब तक आपके पास वो चाबी ना हो तब तक आप वो ताला नहीं खोल पाओगे, राइट। बट सिमेट्रिक की cryptography में एक प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम ये है कि जब सेंडर रिसीवर को मैसेज भेजता है तो मैसेज के साथ उसे की को भी भेजना पड़ता है। क्यों? क्योंकि भाई अगर वो की भेजेगा नहीं तो रिसीवर उसको डिक्रिप्ट कैसे करेगा। ये चीज़ हम लोगों ने अपने पिछले एग्जाम्पल में देखी, राइट, कि जब सेंडर इस डेटा को इंक्रिप्ट करता है तो वो एक की का यूज़ करता है, और इस डेटा को अगर डिक्रिप्ट करना है जो कि इंक्रिप्ट हो चुका है, ये जो सीक्रेट मैसेज है, अगर इसको डिक्रिप्ट करना है तो सेम की के साथ ही आप इसको डिक्रिप्ट कर सकते हो। तो इसकी वजह से सेंडर को क्या करना पड़ेगा, इस की को भी रिसीवर को भेजना पड़ेगा ताकि रिसीवर इसको, इस डेटा को, हमारे ये वाला जो डेटा है इसको डिक्रिप्ट कर सके। यहाँ पे क्या होगा, सेंडर मैसेज तो भेजेगा ही, साथ ही साथ की भी रिसीवर को भेजेगा। और जब सेंडर मैसेज और की रिसीवर को भेजेगा तो हो सकता है कि उस टाइम पे कोई हैकर आपके इस कम्युनिकेशन को मॉनिटर कर रहा हो, जिसके थ्रू क्या होगा, आपकी जो की थी जो आप रिसीवर को सिर्फ भेजना चाहते थे वो हैकर भी उस की को पा लेगा, जिसके थ्रू वो आपके मैसेज को आराम से डिक्रिप्ट कर पाएगा। अब बहुत सारे लोग कह सकते हैं कि भाई ऐसा भी तो कर सकते थे कि की को हम लोग किसी और तरह से भेज देते, पेपर में लिख के भेज देते, कॉल करके बता सकते। मगर ये सब चीज़ें क्या है ना, अभी हम लोग इंटरनेट की दुनिया के ऊपर बात कर रहे हैं, जहाँ पे जब कोई इंसान इंटरनेट यूज़ करता है तो सिर्फ इंटरनेट ही यूज़ करता है, राइट। आप कभी ऐसे तो नहीं करोगे ना कि क्रेडिट कार्ड नंबर अपने बैंक वाले, मतलब अपने ई कॉमर्स वाली वेबसाइट को कॉल करके बताओगे कि भाई देखो मैंने ये ऑर्डर बुक कर दिया है, क्रेडिट कार्ड नंबर को मैं कॉल करके बताता हूँ। ऐसा नहीं होता, राइट।
तो इसीलिए अभी हम लोग वो सारी पॉसिबिलिटीज़ के बारे में नहीं बात करेंगे। डेफिनेटली उसके मतलब इसके भी मेथड्स होते हैं जिसके थ्रू आप की एक्सचेंजेस कर सकते हैं, बट अभी उसके बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे। अभी जो जो इंपॉर्टेंट बात हमें यहाँ पे ध्यान देनी है कि सिमेट्रिक की cryptography में प्रॉब्लम्स हैं। एसिमेट्रिक की cryptography क्या होती है? तो एसिमेट्रिक की cryptography में जो भी हमारा सेंडर होता है, जो भी हमारा रिसीवर होता है, मतलब जो भी पर्सन एसिमेट्रिक की cryptography में इन्वॉल्व होते हैं, वो लोग दो कीज़ को जनरेट करते हैं। एक तो होता है ये पब्लिक की और दूसरी होती है प्राइवेट की। तो जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे सेंडर को, तो सेंडर ने अपनी एक प्राइवेट की जो कि ये है, जो कि मैंने ब्लैक से रिप्रेजेंट की है, और अपनी एक पब्लिक की जनरेट की हुई है। ठीक उसी तरह से रिसीवर ने भी एक प्राइवेट की जो कि मैंने ब्लैक से रिप्रेजेंट की है और येलो से मैंने रिप्रेजेंट की है बी की पब्लिक की को। तो इस तरह से एसिमेट्रिक की cryptography में दो कीज़ को इन्वॉल्व किया जाता है, ना कि एक, जैसे कि अभी उन्होंने सिमेट्रिक की cryptography के केस में देखा। अच्छा, जिन लोगों को अभी कंफ्यूजन है ना कि आखिर में पब्लिक की क्या है, प्राइवेट की क्या है, तो इसको हम लोग अपने मेटामास्क वॉलेट पे देख सकते हैं। तो ये जो आप एड्रेस देख रहे हो ना, तो ये एड्रेस ऐसा एड्रेस होता है जो कि आप सबके साथ शेयर करते हो। तो एक्चुअली में ये जो एड्रेस है ना, ये हमारी पब्लिक की से ही जनरेट होता है। अगर आपको इसके बारे में थोड़ा डिटेल में जानना है तो आई बटन में मैं लिंक शेयर कर दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हो। मैंने ये चीज़ बताई हुई है कैसे होता है। फिलहाल के लिए अभी आप इसको मान सकते हो कि ये आपकी एक तरह से पब्लिक की है जो कि आप लोगों के साथ शेयर कर सकते हो। लेट्स अगर आपको cryptocurrency चाहिए तो आप अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ यही वाला एड्रेस शेयर करोगे। इसी एड्रेस पे आपके पास क्या आएंगे, cryptocurrency आएगी। मगर मैं फिर से कहूँगा ये आपकी पब्लिक की नहीं है, इस पब्लिक की के थ्रू ही ये जनरेट हुआ एक एड्रेस है, जिसके बारे में मैंने बताया कि आप आई बटन में जो लिंक शेयर की थी उसके थ्रू देख सकते हो। अब हमारी प्राइवेट की क्या होती है? प्राइवेट की अगर आप आओगे तो यहाँ सेटिंग्स में जाओगे तो ये देख लो ना, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, तो यहाँ पे आ, ठीक है ये नहीं है, यहाँ पे तो रिकवरी फ्रेज दिख जाएगा। एक मिनट, मैं भूल गया हूँ थोड़ा सा, याद आ जाएगा, डोंट वरी, कोई बात नहीं, मैं इंपोर्ट दिखाता हूँ। तो ये देख रहे हो ना, यहाँ पे लेट्स से मैं अकाउंट की सेटिंग्स आता हूँ, आई थिंक वही सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। कभी कभी हम लोग भी भूल जाते हैं, राइट। हाँ, तो let's do one thing, let's go for account details. इस अकाउंट डिटेल्स में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपकी प्राइवेट की दिख जाएगी। तो यहाँ पे मैं जैसे ही प्राइवेट मतलब अपने अकाउंट मेटामास्क का एड्रेस डालूंगा तो मैं यहाँ पे इसे कंफर्म कर देता हूँ। तो ये देख रहा हूँ, इस अकाउंट से एसोसिएटेड ये इसकी प्राइवेट की है, ठीक है। तो ये एक तरह से अगर मैं अपने रेफरेंस से बात करूँ तो मेरे पास अपनी एक प्राइवेट की है और इसी प्राइवेट की से जनरेटेड मेरे पास एक एड्रेस है जो कि आपको दिख रहा है, ठीक है। तो आइए अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। तो लेट्स से ये हमारा एक ताला है जिसको हमें बंद करना है। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, जब मैं कह रहा हूँ बंद करने को तो मैं कह रहा हूँ इंक्रिप्शन, जब मैं कह रहा हूँ ताला खोलने को तो मैं कह रहा हूँ डिक्रिप्शन। बहुत ही सिंपल है, राइट। अगर मैंने किसी चीज़ को लॉक कर दिया मतलब मैंने उस डेटा को इंक्रिप्ट कर दिया, अगर मैंने उस ताले को खोल दिया मतलब मैंने उस डेटा को डिक्रिप्ट कर लिया। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि अगर मुझे ये ताले को लॉक करना है, मतलब कि अगर मुझे अपने डेटा को इंक्रिप्ट करना है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं एक ही पब्लिक की का यूज़ कर सकता हूँ। ए कौन है? ए हमारा सेंडर है, राइट। तो मैं दिखा देता हूँ, ए हमारा सेंडर है, तो मैंने एक ही पब्लिक की का यूज़ करके इसको क्या किया, बंद कर दिया, ठीक, जो कि अभी खुला था, मतलब एक तरह से इंक्रिप्ट कर दिया।
अगर मुझे इस ताले को वापस से ओपन करना है, मतलब कि इसको एक तरह से डेटा को डिक्रिप्ट करना है, तो मैं क्या करूंगा, ए की प्राइवेट की का यूज़ करूंगा ताकि मैं इस ताले को खोल सकूं। अब मान लो मेरा मन फिर से कहा कि मैं मुझे फिर से बंद करना है, तो मैं क्या कर सकता हूं, ए की पब्लिक की का यूज़ कर सकता हूं, इसे बंद कर सकता हूं। तो यहाँ पे मैं बताना क्या चाहता हूँ, मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप एक ही पब्लिक की का यूज़ करते हो किसी चीज़ को बंद करने के लिए, तो आप उसे खोल सकते हो एक ही प्राइवेट की के साथ। अगर आप एक ही प्राइवेट की का यूज़ करते हो किसी चीज़ को खोलने या बंद करने के लिए, तो उसे आप खोल या बंद कर सकते हो एक ही पब्लिक की के साथ ही। मतलब कि जो प्राइवेट की है वो सेम पर्सन की ही होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप बी की पब्लिक की यूज़ कर रहे हो, ए की प्राइवेट की यूज़ कर रहे हो इंक्रिप्ट डिक्रिप्ट करने के लिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये कंफ्यूज करेगा, तो इसीलिए थोड़ा ध्यान से समझ लेना कि एक ही प्राइवेट की से कोई भी चीज़ अगर आप लॉक या अनलॉक करते हो तो एक ही पब्लिक की से उसको आप लॉक या फिर अनलॉक कर पाओगे, जो कि अभी हम लोगों ने एक एग्जाम्पल के थ्रू देखा। तो इसी तरह से बी के केस में भी है। अगर मान लो बी की पब्लिक की हमारे पास है, तो बी की पब्लिक की से अगर कोई चीज़ हमने लॉक या अनलॉक की है, मतलब इंक्रिप्ट या डिक्रिप्ट की है, तो बी की ही प्राइवेट की से वो लॉक या फिर अनलॉक होगी। ठीक है, ये चीज़ I think अब क्लियर होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक और एग्जांपल ये दिखाया कि अगर मान लो मैंने एक ही पब्लिक की से कोई चीज़ को बंद किया है तो मैं उसे खोल सकता हूँ एक ही प्राइवेट की से। ठीक है, ओके। तो I think जो अभी मैंने बताया वो आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं थोड़े आगे की। अब यहाँ पे जो ए की पब्लिक की है, नाम से ही पता चल रहा है ये पब्लिक की है, राइट। तो मतलब कि ये एक ऐसी की है जिसको ए क्या कर सकता है, मतलब हमारा सेंडर क्या कर सकता है, वो डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है किसी को भी, मतलब पब्लिकली वो अपनी पब्लिक की किसी को भी दे सकता है। ठीक उसी तरह से जो हमारा रिसीवर है वो भी अपनी पब्लिक की किसी को भी देना चाहे दे सकता है। तो मान लेते हैं क्योंकि अभी हमारे पास एक सेंडर है और एक रिसीवर है, तो दोनों ने क्या किया, अपनी अपनी पब्लिक की एक दूसरे को दे दी। ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई भी कॉन्फिडेंशियल कॉन्फिडेंशियलिटी इशू नहीं आएगा। रीजन क्या है भाई, क्योंकि हम लोगों ने पब्लिक की, जो कि पब्लिक है, नाम में पब्लिक लिखा हुआ है ना, तो पब्लिक में हम शेयर कर सकते हैं। तो बी ने अपनी पब्लिक की ए के साथ शेयर कर ली और ए ने अपनी पब्लिक की बी के साथ शेयर कर ली। अब लेट से ए को कोई डेटा भेजना है हमारे बी को, मतलब हमारे सेंडर को कोई डेटा भेजना है हमारे बी को, तो अब ए उस डेटा को जिसको उसे बी को भेजना है उसे वो किस की से इंक्रिप्ट करेगा। तो यहाँ पे मैं आपसे यही कहूँगा कि आप थोड़ा पॉज करिए वीडियो को और सोचिए कि अगर हमारे सेंडर, जो कि हमारा ए है, अगर उसको रिसीवर को कोई डेटा भेजना है तो डेफिनेटली उसको इंक्रिप्शन करना होगा। तो इंक्रिप्शन के लिए अब उसके पास दो चीज़ें अवेलेबल हैं, बी की पब्लिक की और अपनी खुद की प्राइवेट की, तो वो किस चीज़ से इंक्रिप्शन करेगा। तो एक बार मुझे पॉज करो और फिर मुझे बताओ कमेंट करके। I hope आपने मुझे पॉज किया होगा। तो अब बात करते हैं आगे की। तो अगर सेंडर को, रिसीवर को कोई डेटा भेजना है तो वो डेटा वो बी की ही, मतलब सेंडर की, मतलब रिसीवर की ही पब्लिक की से इंक्रिप्ट करेगा। ठीक है, ये थोड़ा ध्यान देने वाली बात है। मतलब कि मैंने डेटा को, मैंने डेटा को बी की ही पब्लिक की से इंक्रिप्ट किया। ऐसा मैंने क्यों किया? मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि जब ये डेटा हमारे बी के पास पहुंचेगा तो बी उस डेटा को डिक्रिप्ट करना चाहेगा, और क्योंकि ये डेटा जो हाई फ्रेंड था वो बी की ही पब्लिक की से इंक्रिप्ट हुआ है, तो मतलब कि बी की ही प्राइवेट की से ये क्या होगा, डिक्रिप्ट होगा, राइट। और बी की प्राइवेट की किसके पास है? बी की प्राइवेट की सिर्फ और सिर्फ बी के पास है। तो इस तरह से एसिमेट्रिक की cryptography वर्क करती है। अगर थोड़ा सा कंफ्यूजन लगा हो तो एक बार थोड़ा सा रिवर्स करना वीडियो को, थोड़ा पीछे जाना, फिर से एक बार देखना, क्लियर हो जाएगा। ठीक है, एक बार मैं थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ कि यहाँ पे हम लोगों ने डेटा क्यों ए की प्राइवेट की से नहीं इंक्रिप्ट किया। हम लोगों ने ये डेटा ए की प्राइवेट की से इसलिए नहीं इंक्रिप्ट किया, अगर मान लो ए अपनी प्राइवेट की से डेटा को इंक्रिप्ट करता तो उस केस में क्या होता कि भाई ए की पब्लिक की तो सभी के पास थी, तो और अगर उसने अपने उस डेटा को अपनी ही प्राइवेट की से लॉक कर दिया तो एक ही पब्लिक की उस डेटा को खोल भी सकती है। और यही चीज़ हम लोगों ने पीछे वाले एग्जाम्पल में देखी कि अगर एक ही पब्लिक की से कोई भी चीज़ लॉक होती है तो एक ही प्राइवेट की से वो अनलॉक हो सकती है, अगर एक ही प्राइवेट की से कोई चीज़ लॉक होती है तो एक ही पब्लिक की से वो अनलॉक होती है। तो इसीलिए ए उसे अपनी प्राइवेट की से ना करके ए बी की पब्लिक की से उसको इंक्रिप्ट करेगा, और बी के पास जब वो डेटा पहुंचेगा, क्योंकि बी के पास जो की है वो खुद की अपनी प्राइवेट की है, मतलब वो बी की ही प्राइवेट की है, तो वो क्या कर सकता है, उसको डिक्रिप्ट कर सकता है। और प्राइवेट की एक ऐसी चीज़ होती है जो आप सबके साथ शेयर करते नहीं हो, तो ए की प्राइवेट की हमेशा ही ए के पास होगी और बी की प्राइवेट की हमेशा ही बी के पास होगी। तो इस तरह से एसिमेट्रिक की cryptography वर्क करती है। तो आइए अब बात करते हैं cryptography in blockchain के बारे में। तो अब हम लोग जो बात करने जा रहे हैं, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं डिजिटल सिग्नेचर की। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना उसको पिछले टॉपिक से, क्योंकि पिछले टॉपिक में प्राइवेट की पब्लिक की है, यहाँ पे भी प्राइवेट की पब्लिक की के बारे में ही बात करेंगे क्योंकि ये डिजिटल सिग्नेचर है। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना उसको लेके कि यहाँ पे बात अलग हो रही है और जो हम लोगों ने पिछली बात की वो अलग थी, वो अभी समझ में आ जाएगा मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। तो मान लेते हैं कि हमारे पास कोई ट्रांजैक्शन है, ठीक है, ये हमारा एक मैसेज है जिसको हमें ओवर द नेटवर्क सेंड करना है। तो डेफिनेटली हम इस मैसेज को क्या करेंगे, पहले इसको इंक्रिप्ट करेंगे। अब इंक्रिप्ट करने का मेरा मतलब क्या है, क्योंकि हम कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो यहाँ पे हम चाहते हैं कि भाई हम ये बता सकें कि ये जो ट्रांजैक्शन है ना ये मैंने ही किया है, ठीक है। अदरवाइज कोई भी मतलब क्या हो सकता है कि हमारे मतलब मेरा वॉलेट है, किसी और का वॉलेट है, कि किसी को नहीं पता चलेगा। तो ये प्राइवेट की से ही पता चलता है कि भाई आखिर में ये मेरा ट्रांजैक्शन है कि नहीं है। जैसे कि अगर कोई प्रिंसिपल कोई डॉक्यूमेंट पे साइन करता है तभी तो पता चलता है ना कि वो डॉक्यूमेंट जिस पे सिग्नेचर हुआ है वो प्रिंसिपल के ही थ्रू किया है। अगर उस पर प्रिंसिपल साइन नहीं करेगा तो कभी भी उस डेटा को हम लोग वेरीफाई नहीं कर पाएंगे। तो उसी तरह से ये हमारा एक मैसेज है, हमारा ट्रांजैक्शन है जिसको हमें ओवर द नेटवर्क वो करना है, मतलब ट्रांसफर करना है, एक तरह से ट्रांजैक्शन करना है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, अपनी प्राइवेट की का यूज़ करेंगे। प्राइवेट की और इस मैसेज को फिर हम लोग पास करते हैं एक फंक्शन में जिसे हम कहते हैं सिग्नेचर। तो हमने क्या किया, इसको अभी हम लोग प्रैक्टिकली भी करके देखेंगे। तो हमने क्या किया, अपनी प्राइवेट की से इस मैसेज को एक सिग्नेचर फंक्शन में भेजा, जिसके थ्रू हमें क्या मिलेगा, जो मैसेज है एक तरह से हमने मैसेज पे क्या कर दिया, साइन कर दिया। कुछ इस तरह से हमें मैसेज मिलेगा, मतलब ये ऑथेंटिकेट करने के लिए कि ये मैसेज हम ही ने किया है, ये ट्रांजैक्शन हम ही ने किया है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में जहाँ पे हमने ये ट्रांजैक्शन किया है, ये ट्रांजैक्शन जाएगा हमारे माइनर्स के पास। तो माइनर्स क्या करेंगे, इस मैसेज को और इस सिग्नेचर को वेरीफाई करेंगे कि भाई आपने कहा तो है कि ये आपकी प्राइवेट की है और आपने इसको सिग्नेचर किया है अपने मतलब प्राइवेट की से, बट हम कैसे मान लें। तो फिर माइनर्स क्या करते हैं, माइनर्स के पास एक वेरिफिकेशन फंक्शन होता है जिसमें वो ये मैसेज लेते हैं और ये सिग्नेचर लेते हैं। ये दोनों चीज़ें वो इस वेरिफिकेशन में डालते हैं। प्लस इसमें एक और चीज़ भी इसमें इनपुट करनी होती है जिसे हम कहते हैं पब्लिक की, जो कि हमारी ही प्राइवेट की से जनरेट होती है। तो प्राइवेट की से हम क्या जनरेट करते हैं, पब्लिक की, और इसको भी हम वेरिफिकेशन फंक्शन में डालते हैं, क्योंकि पब्लिक की एक ऐसी चीज़ है जो सबके पास अवेलेबल होती है। तो जो हमारे माइनर है जिनके पास ये वेरिफिकेशन फंक्शन है, उनके पास मैसेज भी आ गया, सिग्नेचर भी आ गया, पब्लिक की भी आ गई। जब ये तीनों चीज़ें उनके पास आ जाती है तो वो वेरिफिकेशन फंक्शन को रन करते हैं और जिसके थ्रू वो पता करते हैं कि भाई आपने आखिर में ये ट्रांजैक्शन किया है कि नहीं किया है। अगर आंसर येस आ रहा है मतलब कि ये आप ही ने ट्रांजैक्शन किया है, अगर आंसर नो आ रहा है मतलब ये आपने ट्रांजैक्शन नहीं किया है। अब मैं ये कह रहा था कि आप इसे पिछले वाले एग्जाम्पल से कंफ्यूज मत करना, क्योंकि पिछला वाला एग्जाम्पल इज ऑल अबाउट कि कैसे एसिमेट्रिक की cryptography वर्क करती है, कैसे प्राइवेट की पब्लिक की का मतलब हम लोग यूज़ करते हैं। दिस एग्जाम्पल इज डिफरेंट. यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे अपने मैसेज को ये बता रहे हैं कि ये मैसेज जो किया गया है ये हमारे द्वारा किया गया है, हमारे थ्रू किया गया है। इस वजह से हमने इसको प्राइवेट की से क्या किया है, एक तरह से इंक्रिप्ट किया है, क्योंकि हमें बस ये बताना है पूरे नेटवर्क में कि भाई ये मेरे द्वारा किया गया या फिर मेरे थ्रू किया गया ही ट्रांजैक्शन है। जैसे अगर मैं मेटामास्क के बारे में बताऊं तो मेटामास्क जैसे ही हम ओपन करते हैं तो आप देखोगे जब मैं सेंड करूंगा और इस मतलब कोई भी ट्रांजैक्शन करूंगा, लेट से फॉर एग्जांपल ये हमारा कोई पार्टिसिपेंट है, इसके एड्रेस को मैं कॉपी कर लेता हूँ, आई थिंक क्लियर हो आपको मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ मैंने सेंड किया, मैंने इस एड्रेस को यहाँ पेस्ट किया, लेट से मैं इसको zero point zero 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 बहुत कम ईथर भेजूंगा क्योंकि मेरे पास ज़्यादा है भी नहीं। मैंने नेक्स्ट किया, देख रहे हो ना, तो होगा क्या यहाँ पे ये हो रहा है बेसिकली कि अब मैं जैसे ही इसे कंफर्म करूँगा तो मैं ये बता रहा हूँ कि जो ट्रांजैक्शन है ना, ये ट्रांजैक्शन मैंने किया गया है, मतलब मैंने किया है, मेरी प्राइवेट की से किया गया ये ट्रांजैक्शन है, ठीक है। तो अब ये थोड़ा टाइम लेगा, पेंडिंग स्टेट में है, थोड़ा टाइम लेगा, तब तक और चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। तो आई थिंक अब चीज़ क्लियर हुई होगी कि किस तरह से आपकी cryptography Blockchain में वर्क करती है। तो ये जो एग्जाम्पल है ये आपके डिजिटल सिग्नेचर का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो इस तरह से डिजिटल सिग्नेचर का हम लोग यूज़ करते हैं Blockchain पे। अब चलते हैं इसको प्रैक्टिकली कोडिंग के थ्रू करके देखते हैं।
तो यहाँ पे आप देखोगे तो ट्रांजैक्शन भी कंफर्म हो गया है, इसको एक बार देख भी लेते हैं। तो ये देख रहे हो ना, रॉबसन टेस्ट नेटवर्क पे ये हमारा ट्रांजैक्शन है। ये देखो ये फ्रॉम है, मतलब ये मेरे एड्रेस से हुआ है। अब ये कैसे पता चला मेरे एड्रेस से हुआ है, क्योंकि इन्होंने क्या किया होगा, मेरी पब्लिक की, मेरे मैसेज को सिग्नेचर फंक्शन, मतलब मैंने क्या किया, मतलब हुआ क्या होगा, सिग्नेचर के थ्रू मैसेज और मेरी प्राइवेट की को करके एक नई चीज़ जनरेट की गई। उस जनरेटेड चीज़ को वेरिफिकेशन फंक्शन में भेजा गया, साथ ही साथ मेरे पब्लिक की को भी भेजा गया और वहाँ से येस और नो का आंसर मिला। अगर येस नो आता तो डेफिनेटली ये मेरा ट्रांजैक्शन नहीं होता ओवर दी नेटवर्क. तो इस तरह से ये वर्क करता है। अब चलते हैं अपने स्क्रीन पे, कोडिंग स्क्रीन पे। ओके, तो मैं आ गया हूँ स्पाइडर आईडी पे और हम लोग पाइथन का यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। तो जिनको नहीं पता है कि स्पाइडर आईडी क्या है, वो डायरेक्टली मतलब आप मेरा पाई पाइथन वाला कोर्स देख सकते हो, वहाँ पे मैंने इंस्टॉलेशन प्रोसेस बताया है कि किस तरह से सारी चीज़ें होती हैं। अदरवाइज़ आप ऑनलाइन आईडी भी ये होती हैं, आई थिंक रिप्लेट नाम है उसका, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर हम लोग अपने प्रेजेंटेशन पे वापस जाएँ तो प्रेजेंटेशन पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे तीन मेन फंक्शंस हैं, राइट। एक तो हमारा सिग्नेचर हो गया, मतलब मैसेज तो नहीं कहूँगा फंक्शन है, बट हाँ एक फंक्शन हमारा सिग्नेचर वाला हो गया, एक वेरिफिकेशन फंक्शन हो गया, और तीसरा एक फंक्शन ये हो गया कि हमें अपनी प्राइवेट की और पब्लिक की को जनरेट करना है, है ना, तभी तो हमारा काम होगा। तो इसीलिए हम लोग सबसे पहले एक फंक्शन बनाएंगे जिसका नाम रखेंगे डेफ, क्योंकि हम लोग पाइथन यूज़ कर रहे हैं, जनरेट कीज़, जिसके थ्रू हम लोग अपनी पब्लिक की और प्राइवेट की को जनरेट करेंगे, ठीक है। अब इसमें मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ crypto dot cryptography dot I O, मतलब डॉक्यूमेंटेशन का। आप आ सकते हो crypto dot cryptography dot I O पे। इसके बाद आप यहाँ पे जाना प्रिमिटिव्स पे। प्रिमिटिव्स पे जाने के बाद आपको जाना है एसिमेट्रिक एल्गोरिथम पे, क्योंकि हम लोगों ने एसिमेट्रिक समझ लिया है, तो आई थिंक आप ये चीज़ बताने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ से आप सेलेक्ट करना आर एस ए। तो R S A I think तीन साइंटिस्ट का नाम है जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, तो उन्हीं के बेस पे ये बनी है, काफ़ी बढ़िया एल्गोरिथम। तो यहाँ से हम लोग इस चीज़ को कॉपी करेंगे, क्योंकि ये हमें देखोगे अगर आप थोड़ा डॉक्यूमेंटेशन पढ़ोगे तो आपको दिख जाएगा कि ये हमारी प्राइवेट की और पब्लिक की को जनरेट करने में काम आती है। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अपने स्पाइडर आईडी पे यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ। अच्छा, यहाँ पे ध्यान देना, ये जो चीज़ है ये इंपोर्ट वाला स्टेटमेंट, इसको हमें ऊपर रखना है। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको दिख सके। तो ये चीज़ मैं यहाँ से ऐसे कॉपी कर लूँगा, मतलब कट कर लूँगा और यहाँ पे इसको लिख लूँगा, ठीक है। और इसको हम लोग इंडेंटेशन कर देते हैं पाइथन, क्योंकि हम लोग पाइथन में वर्क कर रहे हैं, राइट। तो इंडेंटेशन में ताकि कोई इशू ना आए। वंडरफुल। तो यहाँ पे क्या एरर वो आ रहा है, वार्निंग साइन टू, हाँ ठीक है, अभी हम लोगों ने प्राइवेट की यूज़ नहीं की है, ये यही बता रहा है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, तो ये तो हमें प्राइवेट की जनरेट करके दे देगी, ठीक है। तो हमें इसके लिए कुछ करना नहीं है। आर एस ए मतलब जो उन्होंने यहाँ पे मॉड्यूल इंपोर्ट किया है, ये हमारी हेल्प कर देगा प्राइवेट की को जनरेट करने में। अब हम लोग यहाँ से अपनी पब्लिक की को जनरेट कर लेंगे और इसके लिए हमें क्या करना होगा, सिंपली लिखना होगा प्राइवेट डॉट पब्लिक की, ठीक है। तो ये भी इनबिल्ट फंक्शन है, तो इसके लिए भी हमें कोई परेशान नहीं होना है। यहाँ पे बस एक चीज़ ये कर लेना कि ये चीज़ यहाँ से हटा देना, ठीक है, अदरवाइज़ एरर आ रहा था ना, ठीक है। तो यहाँ से प्राइवेट हमें मिल जाएगा और अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसको रिटर्न करा देंगे। तो यहाँ से मैं अपनी प्राइवेट की को और पब्लिक की को रिटर्न करा दूंगा। तो ये इनबिल्ट फंक्शन है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना कि ये कहाँ से आया। This is an inbuilt function, let me inbuilt, ठीक है, जो कि हमें लाइब्रेरी से मिल जा रहा है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, और फंक्शन बनाने से पहले एक बार देख लेते हैं कि हमारी प्राइवेट की और पब्लिक की कैसी लग रही है। तो इफ़ ये सब पाइथन के सिंटेक्स हैं, अगर आपको नहीं पता है तो प्लीज़ एक बार पाइथन का कोर्स मेरा आप रेफ़र कर सकते हो, मेन, ठीक है। तो यहाँ पे ही हम लोग अपनी प्राइवेट की और पब्लिक की फंक्शन को कॉल कर लेते हैं। जनरेट फंक्शन को यहाँ से मैं कॉल कर लूँगा, जनरेट कीज़, और ये हमें हमारी प्राइवेट की और पब्लिक की दे देगा, राइट, क्योंकि हम लोग जनरेट की से ही क्या कर रहे हैं, रिटर्न करा रहे हैं अपनी प्राइवेट और पब्लिक की को। और इसको एक बार हम लोग प्रिंट करा के देख भी लेते हैं, प्रिंट, और यहाँ पे मैं कर लेता हूँ प्राइवेट और यहाँ पे मैं प्रिंट कर लेता हूँ पब्लिक, ठीक है। इसको एक बार रन कर लेते हैं, लेट्स सी, वंडरफुल। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये हमारी प्राइवेट की है और ये हमारी पब्लिक की है, ठीक है। तो मतलब कि हमारा ये फंक्शन तो वर्क कर रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक दूसरा फंक्शन बनाएंगे और दूसरा फंक्शन बनाने से पहले यहाँ पे हम लोग कुछ मैसेज डिफाइन कर लेते हैं, क्योंकि जो मैसेज हम लोगों ने देखा ना अपनी प्रेजेंटेशन में, तो वापस से जाएँ तो यहाँ पे हमें मैसेज चाहिए जिसको हम लोग को भेजना है। तो हमारी प्राइवेट की तो हमें मिल गई है, अब हमें अपना मैसेज चाहिए जो हमें भेजना है। तो इसीलिए अब हम लोग क्या करेंगे, अपने मैसेज को डिफाइन कर लेते हैं। तो मैसेज के लिए मैं लिख लेता हूँ hi I am code eater, ठीक है। थोड़ा ब्रांडिंग कर दूँ ना, ऐसा अच्छा लगेगा ताकि आप लोग भूलो नहीं Code Eater को। ओके, तो ये हमारा मैसेज हो गया। अब हम लोग क्या कर लेते हैं, यहाँ पे एक फंक्शन बना लेते हैं, इसका नाम रख देते हैं साइन, जिसके थ्रू हम लोग क्या करेंगे, अपने मैसेज को प्राइवेट की के थ्रू साइन करेंगे, ठीक। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो मैसेज हमें मिलेगा वो एक्चुअली में स्ट्रिंग के फॉर्म में होगा, और जो हम एल्गोरिथम यूज़ करने जा रहे हैं, जो अभी हम लोग एक और फंक्शन यहाँ पे इंपोर्ट करने वाले हैं, वो एक्चुअली में मैसेज को बाइट्स के फॉर्म में लेता है। तो इसीलिए हमें क्या करना होगा, अपने इस मैसेज को जो कि एस टी आर फॉर्म में है उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा in form in terms of bytes. तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ यू टी एफ। तो ये सिंटेक्स क्या है, बस सिंपली ये इसलिए है ताकि हम अपने मैसेज को बाइट्स में कन्वर्ट कर सकें। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ताकि आप लोग रिफर कर सको, कन्वर्टिंग मैसेज टू बाइट्स, ठीक है। क्यों ऐसा कर रहा हूँ भी पता चल जाएगा। तो वापस से चलते हैं अपने डॉक्यूमेंटेशन पे, यहाँ पे हमें मिल जाएगा सिग्नेचर के लिए भी।
कैसे सिग्नेचर किया जाता है। तो ये देखो यहाँ पे साइनिंग के लिए इन्होंने दिया हुआ है, तो हमें सिंपली इसको यहाँ से ऐसे कॉपी करना है। अब देखो ये सारी चीज़ें हमें ना याद नहीं करनी होती, ये मत समझना कि ये सब चीज़ें याद करनी पड़ती हैं। ये सारी चीज़ें डॉक्यूमेंटेशन में जो अवेलेबल है हमें इसी का इसी तरह से डायरेक्टली यूज़ करना होता है। अब इन दोनों चीज़ों को डायरेक्टली कहाँ रखो, ऊपर रख दो, क्योंकि ये हमारे पैकेजेस हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इसको हम लोग थोड़ा सा ये कर लेते हैं। यहाँ पे इशू क्या आ रहा है, ठीक है, तो ये मैसेज की हमें अब ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम लोगों ने पहले से डिफाइन किया हुआ है। और इंडेंटेशन को थोड़ा सा सही कर लेते हैं, ठीक है, सही हो जाएगा आई थिंक. ठीक है, अब क्या एरर आ रहा है एक बार देख लेता हूँ। प्राइवेट की, ओके ठीक है, वो एक्चुअली मैं कह रहा था कि वहाँ यहाँ पे हम लोग प्राइवेट की डॉट साइन का यूज़ कर रहे हैं ना, तो हम लोग को प्राइवेट की डॉट साइन नहीं यूज़ करना है क्योंकि हम लोगों ने उसे प्राइवेट डिफाइन किया है, तो प्राइवेट डॉट साइन का यूज़ करना है, है ना। ये जो प्राइवेट मैंने यहाँ पे प्राइवेट की की जगह प्राइवेट किया था, तो उसी के बारे में बात हो रही है। अब हम क्या करेंगे, सिंपली जो भी सिग्नेचर हमें मिलेगा इसको भी हम लोग यहाँ से रिटर्न कर देंगे। सो रिटर्न सिग्नेचर, ओके, तो ये हमारा बन गया साइन फंक्शन जो कि हेल्प करेगा हमें सिग्नेचर प्रोवाइड करने में, और इसको भी हम लोग करके देख लेते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सिंपली यहाँ पे एक सिग वेरिएबल डिफाइन कर लेते हैं और अपने इस साइन फंक्शन को कॉल करके जो हमारा मैसेज है, ओके मैसेज, और अपनी प्राइवेट की को जो कि हमारी पीआर है इस केस में, राइट, इसको यहाँ पे भेज देंगे, ओके, और फिर यहाँ पे इसको भी प्रिंट करा के देख लेते हैं कि हमारा जो सिग मिल रहा है, जो हमारा सिग्नेचर मिल रहा है वो सही है कि नहीं। तो मैं रन कर लेता हूँ, वंडरफुल। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो पॉइंट है ना, ये यही आपका डिजिटल सिग्नेचर है, है ना, तो यही आपका डिजिटल सिग्नेचर है। अब बनाएंगे अपने हम लोग लास्ट फंक्शन को जो कि है हमारा वेरिफिकेशन फंक्शन, और इसके लिए भी हम लोग उसी का यूज़ करेंगे। तो इसमें हम लोग को तीन चीज़ें चाहिए, राइट, एक तो मैसेज, एक हमारा सिग्नेचर और तीसरा है हमारी पब्लिक की। एक बार इसको मैं दिखा देता हूँ कि यहाँ पे हम लोगों को तीन चीज़ें चाहिए थी वेरिफिकेशन फंक्शन के लिए, हमारा message, signature and public key, right, यही चीज़ मैंने यहाँ पे की है। ओके, तो यहाँ पे भी हमें वापस चलना होगा और यहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ेगी वेरिफिकेशन की। तो ये वाला हम लोग क्या कर लेते हैं, इस तरह से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे देखो कुछ इश्यूज आएंगे, रीज़न बीइंग कि पब्लिक की है तो इसको कर लेते हैं पहले तो, ठीक है, इस तरह से, और कर देते हैं इंडेंटेशन। क्या एरर आ रहा है भाई, प्राइवेट अनडिफाइंड नेम, हम्म, ऐसा क्यों? ठीक है, हम लोग को एक्चुअली में इसकी ज़रूरत वैसे भी नहीं है, हम लोगों को पब्लिक की की ही ज़रूरत है डायरेक्ट, तो इसको भी हटा ही सकते हैं क्योंकि हमें सिर्फ पब्लिक की ज़रूरत है इस मतलब एज अ फॉर्मेट, तो उसके लिए हमें और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
और यहाँ पे हम लोग सिग्नेचर की जगह सिग पास कर रहे हैं, राइट, तो इसको मैं सिग कर ले रहा हूँ। ये जो सिग पास किया है इसी को मैंने यहाँ पे इस फंक्शन के अकॉर्डिंग चेंज कर दिया, ठीक। अच्छा, यहाँ पे भी वही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो मैसेज होगा उसे हमें कन्वर्ट करना होगा इन टर्म्स ऑफ बाइट्स, तो मैं इसे यहाँ से कॉपी कर ले रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर ले रहा हूँ। ओके, तो वेरीफाई के लिए बस एक चीज़ आपको ध्यान देनी है, वो ये है, अगर मैं डॉक्यूमेंटेशन पे वापस जाऊँ तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो अगर हमारा जो सिग्नेचर है वो मैच नहीं करता है तो ये एक्सेप्शन रेज करता है, ठीक है। तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी हमारे ट्राई कैच ब्लॉक की, तो इसीलिए मैं एक ट्राई ब्लॉक बनाने वाला हूँ, ठीक है, जो कि यहाँ पे होगा ट्राई, और इसको थोड़ा लोग ऐसा करते हैं, थोड़ा सा इधर ले लेते हैं, राइट, ताकि इंडेंटेशन की इशू ना हो। और अगर हमारा ट्राई क्रैच मतलब ट्राई वर्क कर गया, इसको भी इंडेंटेशन के अकॉर्डिंग चेंज कर लेते हैं। अगर हमारा ट्राई वर्क कर गया तो हम लोग रिटर्न कर देंगे क्या, मतलब कोई एक्सेप्शन नहीं आएगा तो रिटर्न किया हमने ट्रू। अदरवाइज अगर कोई एक्सेप्शन आ जाता है तो उस केस में हम लोग यूज़ करेंगे एक्सेप्ट का, कि भाई अगर मान लो कोई एक्सेप्शन आ गया तो मैंने कहा भाई रिटर्न कर दो फॉल्स। ओके, अदरवाइज़ हम क्या कर सकते हैं कि मान लो कि हमारा जो सिग्नेचर है ये सही से वर्क ही नहीं किया, तो इस केस में हम लोग प्रिंट करा सकते हैं, प्रिंट एरर एग्जीक्यूटिंग पब्लिक, ठीक है, और यहाँ से हम लोग रिटर्न करा सकते हैं ताकि हमें पता चले कि कौन से वजह से एक्सेप्शन रेज हुआ है, और रिटर्न कर देंगे यहाँ पे हम लोग फॉल्स। वंडरफुल। ओके, यहाँ पे बस एक चीज़ ध्यान रखना, इंडेंटेशन बड़ा ही मज़ा हो जाता है, राइट, ठीक है। अब यहाँ पे एरर क्या आ रहा है, एक्सेप्ट मस्ट बी लास्ट। ओके, यहाँ पे ये हम भूल गए ना कि यहाँ पे हमें कौन सा एक्सेप्शन के लिए हम लोग वेट कर रहे हैं, तो हम लोग वेट कर रहे हैं हमारे इनवैलिड एक्सेप्शन के लिए। ओके, दैट तो मैं यहाँ से ऐसे, ओके ठीक है, मैं यहाँ पे डायरेक्टली इसको लिख लेता हूँ, इनवैलिड सिग्नेचर, ठीक। तो अगर ये इनवैलिड सिग्नेचर वाला हमारा एक्सेप्शन आया, ओके मैंने आई थिंक स्पेलिंग गलत है कि क्या, ओके आई थिंक स्पेलिंग गड़बड़ नहीं है, हम लोगों ने इंपोर्ट नहीं किया है इस चीज़ को, तो इसको हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा ताकि हम लोग इस एक्सेप्शन के साथ डील कर सकें। ओके, कहाँ है, एक बार मैं सर्च कर लेता हूँ। ओके, तो इसी डॉक्यूमेंटेशन में ये रहा हमारा, यही चीज़ मैं ढूंढ रहा था, तो मैंने कर लेना है कॉपी और यहाँ पे मैं चलता हूँ फ्रॉम पेस्ट कर देना इसको, और यहाँ से हम इंपोर्ट कर लेंगे किसको, इनवैलिड सिग्नेचर को। आई थिंक अब यहाँ से एरर चला जाएगा। वंडरफुल। तो यहाँ पे हमारा वेरिफिकेशन फंक्शन ही बन गया, जहाँ पे मैंने तीन चीज़ें पास कर दी, हमारा मैसेज, हमारा सिग्नेचर, राइट कहाँ गया ये हमारा सिग्नेचर, और फिर उसके बाद हमारी पब्लिक की, जो कि हमारी पब्लिक डॉट वेरीफाई के लिए है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको अब हम लोग चेक कर सकते हैं, और चेक करने के लिए हमें क्या करना होगा, हम लोग सिंपली यहाँ पे एक नया वेरिएबल बना सकते हैं, लेट्स से करेक्ट करके, जो कि ये चेक करे कि वेरिफिकेशन हुआ है कि नहीं। तो वेरीफाई, और वेरीफाई में हम लोग तीन चीज़ें पुट कर देते हैं। एक तो हमारा हो गया मैसेज, दूसरा हो गया हमारा सिग, और तीसरी हो गई हमारी पब्लिक की, राइट। और फिर इसको एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि भाई अगर आप देखो कि अगर गलत है तो हमें प्रिंट करना है कि सही नहीं है, मतलब नो, अदरवाइज यस। तो इफ़ ब्रैकेट में लगा देना है करेक्ट, अगर ये करेक्ट है देन प्रिंट सक्सेसफुल, अदरवाइज अगर ये करेक्ट नहीं है else we will print failed. ठीक, अब इसको हम लोग चेक कर लेते हैं। इसको मैं करता हूँ, अच्छा मैं इन सारी चीज़ों को वो कर देता हूँ, कमेंट आउट कर दे रहा हूँ ना, ये फालतू में स्पेस लेंगी। ठीक है, अब इसको करते हैं रन। ओके, मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया क्या? ओह सो सॉरी फॉर दैट, ये करना था ना। ठीक है, अब ऐसे करते हैं रन। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ इशू आ रहा है, module not found. Okay, hmm, I think हम लोगों ने कुछ गड़बड़ कर दी है मॉड्यूल में, और आई थिंक मैं समझ गया हूँ गड़बड़ क्या है। इसको यहाँ से हटा देना चाहिए। ओके, अब इसको रन करना चाहिए। वंडरफुल। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा ये जो वेरिफिकेशन है ये सक्सेसफुल हुआ है, और सक्सेसफुल होना भी था। भाई आप खुद देखो ना, हम लोगों ने जो प्राइवेट की और पब्लिक की जनरेट की थी और जो मैसेज था, हम लोगों ने वही सारी चीज़ें तो यहाँ पे सेंड की हैं, तो इसीलिए इसको तो सक्सेसफुल होना ही था, है ना। बट अब इसको हम लोग थोड़ा अलग तरह से ट्राई करते हैं, जहाँ पे हम लोग उसको देखें कि कब ये फेल हो सकता है। तो फेल होने के लिए मैं क्या करूँगा ना, मैं यहाँ पे एक पी आर वन और एक पी आर टू जनरेट कर लूँगा। मान लो मैंने क्या किया, जनरेट की इसको कॉल करके दो प्राइवेट की और पब्लिक की फिर से जनरेट कर ली। अब इसको यूज़ करके मैं क्या करूँगा, फॉर एग्जांपल मैं इसमें यहाँ से कट कर लेता हूँ, इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है, कि हमें दिखती रहे। तो हम लोगों ने यहाँ पे दो और एक प्राइवेट, ओके यहाँ पे मैं इसको यू कर दूँ, ठीक है, तो एक प्राइवेट की और एक पब्लिक की, ओके मैं स्पेलिंग बहुत क्लियर, ठीक है, अब सही है। तो यहाँ पे एक प्राइवेट की और एक पब्लिक की दूसरी हम लोगों ने जनरेट की। अब क्या करते हैं, अब ट्राई करते हैं कि जो ये मैसेज है, राइट, और जो ये सिग्नेचर है, अभी इसको किसकी प्राइवेट की से वो किया गया है, अभी इसको इस भाई साहब की मान सकते हैं, अगर ये हमारा ए है, ये हमारे ए हैं, तो इनकी प्राइवेट की से इसको साइन किया गया, राइट, और ये हमारे बी है, ठीक। अब हम क्या कर सकते हैं कि इंस्टेड ऑफ कि हम बी की ए की पब्लिक की से इसको वेरीफाई करें, लेट्स ट्राई कि अगर हम इसको बी की पब्लिक की से वेरीफाई करते हैं तो क्या होगा। तो मैंने यहाँ पे इंस्टेड पी यू मतलब कि हमारी ए की पब्लिक की की जगह किसकी पब्लिक की ट्रांसफर कर दी, बी की। अब चेक करते हैं कि ये वर्क करता है कि नहीं करता है। मैं इसको करता हूँ रन और ये देखिए यहाँ पे ये फेल्ड हो गया। तो इस तरह से ही हमारा जो डिजिटल सिग्नेचर का कॉन्सेप्ट है Blockchain में वर्क करता है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर से करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा, क्योंकि मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। साथ ही साथ ये हमारी Instagram आईडी है, इस पर भी हम उसे डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, हमारे डिस्कॉर्ड की लिंक एक्चुअली में डिस्क्रिप्शन में है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप अपने कोई भी डाउट वेब थ्री के रिलेटेड, Blockchain से रिलेटेड सॉल्व कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।